नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज के साथ। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ में बहत्तर पदों पर संविदा भर्ती निकली है, इस पर हम पूरी जानकारी देंगे। साथ में 1500 से अधिक पदों पर जो भर्ती का सच्चाई है वो मैं आज आपको बताऊंगा कि क्या है उस पदों की जानकारी के संबंध में। तो जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें, बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC VYAPAM तथा अदर एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बहुत ही महत्वपूर्ण 1500 से अधिक पदों की सच्चाई के बारे में बताना चाहूंगा। जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ये जो है स्कूल शिक्षा विभाग से जो मंत्रालय से है जो लेटर जारी किया है, जिसमें कि 1560 लगभग पद है, इसके लिए अनुमति दी गई है। तो देखिए, इसका जो एक चयन प्रक्रिया है वो कैसे होगा कि हर जिले में जहां जहां जिले में स्कूल लिखे हैं वहां पे एक सोसाइटी का गठन किया जाएगा और वो जो सोसाइटी है वो प्रतिनियुक्ति करेगी। देखिए, यहाँ पे क्लियर लिखा गया है कि यहाँ पे किसी भी प्रकार से संविदा भर्ती और किसी भी प्रकार से रेगुलर भर्ती, संविदा भर्ती नहीं होगी। यहाँ पे क्लियर क्लियर लिख दिया गया है कि यहाँ पे सोसाइटी द्वारा सीधी भर्ती अथवा संविदा नियुक्ति नहीं की जाएगी, सिर्फ और सिर्फ क्या किया जाएगा, प्रतिनियुक्ति की जाएगी। मतलब दूसरे स्कूलों के टीचरों को इस स्कूल में लाया जाएगा जहां जहां इंग्लिश मीडियम स्कूल है, इस प्रकार से सारी चीजें की जाएगी। तो जो लोग बोल रहे थे कि भाई 1500 पर भर्तियां आएंगी, तो देखिए भर्तियां का ऐसा है कि ये जो है सीधी सी बात है, जो पहले से जॉब में है उनको जो है प्रतिनियुक्ति के तौर पर उस स्कूल में लाया जाएगा। जहां पे जो भी जिस स्कूल में जहां पे भी वो स्थल को चयन किया जाएगा कि यहाँ पे हम जो है स्वामी आत्मानंद हिंदी मीडियम स्कूल खोलेंगे, तो वहां पे जो है वो इस शिक्षकों को लाया जाएगा। तो मैं चाहूंगा कि यहाँ पे सोसाइटी के द्वारा गठन किया जाएगा और यहाँ पे सिर्फ प्रतिनियुक्ति की जाएगी, जैसा कि इस लेटर में लिखा गया जो कि राज्य शासन का लेटर है। ये रही बात आपके जो इस 1500 से अधिक पदों के बारे में। अब हम बहुत ही महत्वपूर्ण जो बहत्तर पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन निकला है उसके संबंध में बताना चाहूंगा कि देखिए, मैंने आप सभी को पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा अलग अलग जिलों में जो हुआ था, मतलब वित्त विभाग से अनुमति मिली थी, तो करीबन छह जिलों में निकल गए। अब दो जिले और इंक्लूड कर लीजिए, जिसमें कि एक बिलासपुर जिला है और दूसरा है कवर्धा जिला। पूरी जानकारी देंगे, एक एक पॉइंट की जानकारी देंगे, तो आप इसको पूरा देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, ये जो है आपका सीधी सी बात है, कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन बिलासपुर का है, जो कि कल निकला है 23 मार्च को। इसका जो आपको पूरी जानकारी है मैं आप सभी को एक एक करके बताना चाहूँगा। ये जो है याद रखिएगा, इस पंद्रहवें वित्त आयोग के अंतर्गत जो भी भर्तियां हो रही है वो पूरा पूरा वॉक इन इंटरव्यू और पर्सन बेस पे हो रहा है। इसकी पूरी जानकारी आपको W W dot Bilaspur dot government dot in में मिल जाएगी।
या तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। टेलीग्राम में जुड़ने के लिए आपको CGPSC VYAPAM HUB ऐसा करके टेलीग्राम में जाके सर्च करना पड़ेगा और वहाँ पे जुड़ जाना पड़ेगा, या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से जुड़ जाइएगा, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि वॉक इन इंटरव्यू के तहत 4 अप्रैल से 11 अप्रैल के बीच आपका इंटरव्यू है। यहाँ पे याद रखिएगा आवेदन पत्र जो आप फॉर्म भरेंगे उसका जो एप्लीकेशन है वो कहाँ मिलेगा, तो ये जो है कौशल परीक्षा तिथि को ही जो है उपस्थित होकर जमा किया जाना है, ठीक है। और पंजीयन हेतु निर्धारित जो समय है सुबह आठ से ग्यारह बजे है। याद रखिएगा गर्मी का टाइम है, इस कारण इसको सुबह आठ से ग्यारह कर दिया गया है। साथ में देखिए पात्र अपात्र सूची दो उसी दिन उसी दिन दोपहर एक बजे निकलेगी और दावा आपत्ति हेतु निर्धारित जो समय है वो दो बजे से चार बजे तक उसी दिन रहेगा और दावा आपत्ति हेतु निराकरण जो है वो शाम चार साढ़े चार बजे तक हो जाएगा। उसके बाद जो है आगे जो है अगर हम बात करें तो वॉक इन इंटरव्यू कौशल परीक्षा दावा आपत्ति के निराकरण के पश्चात पाँच बजे अथवा आवेदन संख्या अधिक होने पर आगामी तिथि को प्रातः दस से बारह बजे तक कौशल परीक्षा ले ली जाएगी, ठीक है। समझ आ गया पूरी कहानी आपको। इसके बाद अगर हम स्थान देखें कि ये कहाँ पे होगा, बिलासपुर में, तो भैया आप सभी जानते हैं कि बिलासपुर में सेंट्रल लाइब्रेरी नूतन चौक सरकंडा बिलासपुर वहाँ पे होगा। इसके बाद अगर हम बात करें इसमें कौन-कौन से पद है, तो देखिए स्टाफ नर्स के जो है सोलह हज़ार पाँच सौ उसका सैलरी है, चौदह पद है जिसमें सात अनारक्षित के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए तीन, अनुसूचित जाति के लिए दो, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो। अगर हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो वही है BSc nursing, post basic nursing, आपको उसके बाद ये सीजी नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन वहाँ पे होना चाहिए। इसका जो इंटरव्यू की तिथि है चार अप्रैल है, सुबह आठ से ग्यारह बजे तक, ठीक है। ये हो गया आपका। फिर है एमपीडब्ल्यू, मतलब वही है जो स्वास्थ्य संयोजक वाली बात है, चौदह हज़ार सैलरी इसकी भी, और सेम वो जो पास और साथ में वन ईयर जो है मल्टीपर्पज़ का आपको ट्रेनिंग होना चाहिए, जो कि इसका इंटरव्यू छः अप्रैल को है। इसके बाद अगर हम बात करें ये सेकेंड्रियल असिस्टेंट जो बारह हज़ार है, यहाँ पे बारहवीं पास के साथ आपको एक साल computer diploma from government recognise institute, मतलब गवर्नमेंट की जो आ, मतलब मान्यता प्राप्त संस्था है, वहाँ से आपको एक वर्ष कंप्यूटर डिप्लोमा मांगा है, ठीक है, मतलब पीजीडीसीए वाले फॉर्म भर सकते हैं। इसका इंटरव्यू आठ तारीख को है। फिर है क्लास फोर दस हज़ार है, दसवीं पास है और ये सारी चीज़ें। अब देखिए यहाँ पे पूरी सारी चीज़ों को मैं आपको बताऊँगा कि कैसे कैसे है। यहाँ पे देखिए कि ये जो नियुक्ति है ना पंद्रहवें वित्त आयोग के अधीन है, अतः समस्त कर्मचारी जो है पंद्रहवें वित्त आयोग के होंगे। यहाँ पे देखिए स्पष्ट बताया गया है कि पूरा रोस्टर नियम का पालन हुआ है। तीसरी बात है कि यहाँ पे ये पूरा जो नियुक्ति है अस्थायी है। नियुक्ति कर्मचारी को प्रतिवर्ष जो है, देखिए यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट लिखा है कि उनका कार्य मूल्यांकन किया जाएगा और अगर संतोषजनक है तो उसकी जो संविदा सेवा है वो बढ़ा दी जाएगी। यह नियुक्तियाँ वार्षिक कार्य मूल्यांकन के आधार पर अधिकतम पाँच वर्ष के लिए होगी तथा पंद्रहवें वित्त आयोग के कार्यावधि के अनुसार निर्धारित होगी। फिर यह भर्ती जिला स्तर पर गठित जिला स्वास्थ्य समिति के माध्यम से की जाएगी। भर्ती उपरांत चयनित अभ्यर्थियों को मानदेय का भुगतान पंद्रहवें वित्त आयोग के अधीन होगा। किसी भी परिस्थिति में निर्धारित मानदेय से अधिक प्राप्त नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा ये सारी चीज़ें। इसके बाद अगर हम बात करें आवश्यक दिशा निर्देश तो यहाँ पे जो आयु सीमा है वो 18 वर्ष से 70 वर्ष है, जो कि एक जनवरी 2022 को आपको कंप्लीट हो जाना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा देखें, अगर बहुत सारे लोगों का फ़ीस का भी है तो फ़ीस लगेगा सौ रुपये अन्य अनुसूचित जनजाति है, अनुसूचित एस टी एस सी महिला और विकलांग को लगेगा, अन्य पिछड़ा वर्ग को दो सौ लगेगा, अनारक्षित को मतलब सामान्य वर्ग को तीन सौ रुपये लगेगा। ये सारी चीज़ें हो गई। इसके अलावा आपको ये जो साइट है वहाँ पे पूरी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, ये इसके अलावा अगर हम बात करें तो वॉक इन इंटरव्यू के दौरान जमा किए जाने वाले पूर्ण त्रुटिहीन आवेदन मान्य नहीं होंगे, याद रखिएगा। यहाँ पे बताया गया है कि कौन-कौन से कितने कितने गुना बुलाए जाएंगे, जैसी कुल विज्ञापित पदों का दस गुना है, ठीक है, फिर पाँच गुना, तीन गुना, इस प्रकार से बुलाए जाएंगे। फिर अगर देखिए यहाँ पे लिखित परीक्षा, कौशल परीक्षा और साक्षात, मतलब आपकी मेरिट सूची कैसे बनेगी, तो मेरिट सूची क्या होगा, जो आपका सीधी सी बात है जिसमें आप ग्रेजुएशन किए या पोस्ट ग्रेजुएशन किए उसका आपका सिक्सटी फाइव प्रतिशत, ठीक है, सिक्सटी फाइव प्रतिशत। अब बचा पैंतीस प्रतिशत, उस पैंतीस प्रतिशत में देखिए पैंतीस नंबर मतलब तो पैंतीस नंबर में दस से पंद्रह नंबर अनुभव का दिया जाएगा, जहाँ पे एन एच एम छत्तीसगढ़ के अंतर्गत कार्यरत अभ्यर्थियों को प्रत्येक वर्ष का तीन अंक दिया जाएगा और जो अन्य अभ्यर्थी है उनको दो अंक मतलब दस अंक, मतलब मैक्सिमम पंद्रह अंक उन लोग जो काम है और काम कर रहे हैं, और जो फ्रेश कैंडिडेट है उनको दस नंबर मैक्सिमम। उसके बाद है यहाँ पे अनुभव प्रमाण पत्र आवेदित से केवल शासकीय, अर्धशासकीय एवं शासकीय वित्त पोषित संस्थाओं के ही मान्य होंगे। पद से संबंधित अनुभव होने पर ही अभ्यर्थियों को नियमानुसार अनुभव अंक प्रदान किए जाएंगे। ठीक है, ये हो गया आपका। इसके अलावा ये सारी चीज़ें बता दी गई है। फिर अंतिम चयन सूची क्या होगा कि भाई देखिए, पात्र अभ्यर्थियों का चयन निर्धारित शैक्षणिक योग्यता, अनुभव एवं लिखित कंप्यूटर बेस्ड कौशल परीक्षा साक्षात्कार के प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। ठीक है, तो प्राप्त अंकों का पैंसठ, अनुभव का दस से पंद्रह, ठीक है, फिर है अनुभव प्रमाण पत्र हो गया। उसके बाद देखेंगे अगर आप तो कौशल परीक्षा बीस अंक का होगा, जो जिसमें पद के अनुरूप लिखित, कंप्यूटर बेस्ड साक्षात्कार आदि के रूप में होगा। कौशल कौशल परीक्षा के अंतर्गत जो है यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो 40 प्रतिशत अंक अर्जित करना अनिवार्य है। 40 प्रतिशत अंक अर्जित करने की दशा में ही उम्मीदवार अपात्र माना जाएगा, अगर जो नहीं प्राप्त कर लिया तब। इस प्रकार से जो है अंतिम सूची मान्य होगी। याद रखिएगा, उक्त भर्ती से संबंधित जिले के पात्र मूल निवासियों को प्राथमिकता दी जाएगी। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम दूसरे जिले वाले फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं। देखिए, फॉर्म भरने के लिए आप भर सकते हैं, लेकिन जो प्राथमिकता है वो वहीं के लोगों को दी जाएगी। और संबंधित जिले में पात्र मूल निवासी नहीं मिलने की स्थिति में राज्य के अन्य जिलों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो जाहिर सी बात है, आप लोग फॉर्म भरना है भर दीजिए, लेकिन अगर कैंडिडेट नहीं मिलते तब दूसरे ज़िले वालों को मौका दिया जाएगा। मौका नहीं दिया जाएगा ऐसी वाली बात नहीं, मौका दिया जाएगा। अब है चतुर्थ वर्ग के आधार पर जो है चयन किया जाएगा, चतुर्थ श्रेणी में है, ठीक है। फिर प्रतीक्षा सूची जो है वो भी बता दी गई है, दावा पत्ती भी बता दिया गया है। अब आपको क्या क्या लाना है याद रखिए, आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट, फिर आपने जिसमें ग्रेजुएशन किया है और या जो भी उसमें योग्यता मांगा है वो, है ना। इसके साथ साथ जाति प्रमाण पत्र, निवासी प्रमाण पत्र, कार्य अनुभव, विशेष छूट हेतु प्रमाण पत्र, अन्य आवश्यक दस्तावेज, ठीक है। ये सारा चीज़ आपको होना चाहिए और आपकी फ़ोटो भी होनी चाहिए। साथ में अलग अलग आवेदन हेतु जो डीडी है वो भी जमा करना अनिवार्य है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको हो गई और इसके अलावा जो भी सारी चीज़ें यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि वीडियो क्या है लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आप सभी को बता दिया। ये कहाँ के लिए है, बिलासपुर के लिए। ये पूरा जो सेम नियम है, ये जो बिलासपुर का जो सेम नियम है वही नियम आपको कवर्धा में देखने को मिलेगा। देखिए कवर्धा का है और कवर्धा का अगर देखें तो 22 मार्च को जो है वो निकला हुआ है। इसमें भी सारी चीज़ें हैं कि देखिए वॉक इन इंटरव्यू है और यहाँ पे जो निर्धारित समय है साढ़े दस से बारह बजे तक का है, दोपहर एक बजे पात्र सूची का प्रकाशन, डेढ़ से दो बजे तक, ये सारी चीज़ें। अब अगर हम बात करें तो क्लास फोर के चार पद है, एम पी डब्ल्यू के चार पद, जूनियर सेक्रेटरियल के चार पद और स्टाफ नर्स के चार पद। सैलरी आपको देखिए मैंने जैसा बताया था वैसा ही है। वॉक इन इंटरव्यू बारह अप्रैल, बारह अप्रैल, तेरह अप्रैल, उन्नीस अप्रैल, इस प्रकार से है, ठीक है। बाकी जो सारी जो जो नियम कायदा है वो सेम जैसे मैंने आपको बताया, फीस से लेके सारी चीज़ें वो पूरा सेम टू सेम दोनों ज़िले की सेम है। बस ये है कि यहाँ पे क्लियर क्लियर बता दिया गया है कि देखिए उक्त जिला मूल निवासियों को प्राथमिकता दी जाएगी, बाकी अगर कैंडिडेट नहीं मिलते तो अन्य ज़िलों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें हैं। फिर आप इसमें क्या करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉर्म भरिएगा, ठीक है। बस यही आप सभी को इन्फॉर्मेशन देना था और बहुत सारी वैकेंसियाँ आप सभी का इंतजार कर रही है। बस आप सभी को ये चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, पूरी जानकारी आपको मिले।
आशा करता हूँ कि ये पूरी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।